हाय फ्रेंड्स तो देखिए आज हम बनाने वाले हैं सूरत का फेमस paneer ghotala. तो उसके लिए देखिए सबसे पहले तो यहाँ पे मैंने जो सामान, जो सामग्री हमें यूज़ करनी है वो मैंने रखी है। तो यहाँ पे चार टमाटर हैं मीडियम साइज़ के, जिसको चॉपर में मैंने अच्छे से चॉप कर लिया है। 200 ग्राम पनीर है जिसे अच्छे से ग्रेट कर लिया है। धनिया पत्ती है, लहसुन और मिर्च का कुटा हुआ पेस्ट है। यहाँ पे शिमला मिर्च है एक छोटी साइज़ की, उसे भी चॉपर में मैंने चॉप कर लिया बिल्कुल बारीक। यहाँ पे एक चम्मच वन टीस्पून यहाँ पे पाव भाजी मसाला है, कश्मीरी लाल मिर्च है, वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून यहाँ पे हल्दी है, एक बड़ा चम्मच बटर है और दो चीज़ क्यूब है और नमक है। तो इतनी चीज़ें हमें लगनी है paneer ghotala बनाने के लिए। तो यहाँ पे मैंने एक पैन रख दिया है और उस पर हमने दो चम्मच तेल डाल दिया है। तो जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो सबसे पहले हम उसमें लहसुन और मिर्ची जो हमने कूट के रखा हुआ है एक टेबल स्पून, तो वो डाल देंगे और उसके बाद इसको हम थोड़ा सा अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पे थोड़ा ऐसा ही इसको पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। और पहले हम इसमें सूखे मसाले ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे हम सबसे पहले यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च डाल रहे हैं। तो वन टेबल स्पून यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च है, वन टी स्पून हम यहाँ पे धनिया पाउडर डालेंगे, हाफ टी स्पून हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। तो अच्छे से इनको मिला लीजिए, से मसाले जो हैं वो थोड़े अच्छे से पक जाएं। और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे टमाटर जो हमने चॉप करके रखा है। तो ये चार मीडियम साइज़ के टमाटर हैं जिन्हें मैंने चॉपर में चॉप किया है। तो इसका बिल्कुल पेस्ट नहीं बनाया है, यहाँ पे इसको चॉपर में मैंने किया है, तो ये दरदरा है। और इसको एक बार मिलाने के बाद हम इसमें शिमला मिर्च भी डाल देंगे। तो शिमला मिर्च को भी मैंने चॉपर में ही चॉप कर लिया था, इसीलिए ये इतना बारीक है। तो यहाँ पे एक छोटे साइज़ की ये शिमला मिर्च थी। अब इन दोनों ही चीज़ों को हमको बहुत अच्छी तरीके से मिला लेना है और इसके बाद हम इसमें लिड लगा देंगे और इसको तीन से चार मिनट के लिए लिड लगा के हम अच्छे से पका लेंगे। तो देखिए चार मिनट हो चुके हैं। तो अब हम इसको, इसका ढक्कन हटा लेते हैं और चेक करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा जो टमाटर और शिमला मिर्च है वो अच्छे से यहाँ पे कुक हो रहा है। तो अब इसके बाद क्या करेंगे हम कि हम आगे के इसमें प्रोसेस करेंगे। तो सबसे पहले तो हम इसमें नमक ऐड कर देते हैं। तो जो नमक हमें जितना डालना है पूरी सब्जी के हिसाब से उतना हम अभी डाल देते हैं। तो नमक डाल दीजिए स्वाद के अनुसार और पाव भाजी मसाला डाल दीजिए इसमें। तो यहाँ पे वन टेबल स्पून पाव भाजी मसाला है, तो उसको मिला लीजिए। अगर पाव भाजी मसाला नहीं है तो यहाँ पे आप गरम मसाला डाल सकते हैं, पर गरम मसाला ना डाल के अगर आप पाव भाजी मसाला डालेंगे तो वो एग्जैक्ट जो हमारा जो आ, सूरत का जो paneer ghotala होता है वही टेस्ट आएगा, क्योंकि paneer ghotala में जो है पाव भाजी मसाले का ही यूज़ होता है। तो बस अब यहाँ पे जो हमने एक बड़ा चम्मच बटर का लिया था वो भी डाल दिया है और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है और ढक्कन लगा दिया है। चार से पाँच मिनट हम इसे अच्छे से कुक कर लेंगे, जिससे कि जो तेल है वो अच्छे से ऊपर आ जाए, सेपरेट हो जाए। तो यहाँ पे आप देखिए सारी ही चीज़ें अच्छे से पक चुकी हैं। तो हम इनको फिर से अच्छे से एक बार इनको फिर से मिला लेते हैं। तो यहाँ पे बहुत अच्छी तरीके से टमाटर और शिमला मिर्च सब चीज़ों का पकना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए हम बार बार इसे लिड लगा के पका रहे हैं।
अब यहाँ पे हमने पनीर डाल दिया है, तो जो 200 ग्राम पनीर था वो हमने ग्रेट कर दिया था, तो वो हमने डाल दिया है। अब इनको अच्छी तरीके से हमें पनीर को सारे मसालों के साथ में मिला लेना है, जिससे सारा फ्लेवर जो है वो पनीर के अंदर बहुत अच्छी तरीके से आ जाए। तो paneer ghotala ना यहाँ सूरत का बहुत फेमस एक वो है डिश है। तो बनाने में तो बहुत आसान है, लेकिन आप जो पनीर खाएंगे जब ये paneer ghotala बना के ना, तो आपको पता चलेगा कि बहुत थोड़ा सा डिफरेंट लगता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है ये। तो देखिए यहाँ पे मैंने बहुत अच्छी तरीके से इसको मिला दिया है, जिससे कि बिल्कुल अच्छे तरीके से सारा फ्लेवर जो है वो पनीर के अंदर आ जाए। तो अब हम इसको क्या करेंगे कि हम इसको फिर से ढक के पकाएंगे। तो अब जो सारे मसाले जो हैं वो अच्छी तरीके से एक दूसरे के साथ में जो मिक्स हो जाएं। तो पाँच मिनट के लिए मैंने वापस इसको लो फ्लेम करके पका लिया था। तो अब आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छी तरीके से हमारी जो पनीर है वो कुक हो चुकी है। बहुत बढ़िया तरीके से यहाँ पे सारा जो फ्लेवर है सब कुछ है बहुत अच्छी तरीके से जो है वो इनमें आ चुका है। अब हमने दो चीज़ क्यूब लिए थे ना, तो इसमें घोटाला, paneer ghotala जब बनाते हैं ना तो उस पर चीज़ बहुत अच्छी तरीके से जाता है। तो एक पूरा चीज़ क्यूब मैं इस पर डाल दूँगी और दूसरा चीज़ क्यूब का आधा पोर्शन जो है वो हम इस पर डाल देंगे। आधा पोर्शन हम इसमें बाद बाद में जब हम इसको प्लेटिंग करेंगे तो उसमें थोड़ा ऊपर से गार्निश करने के काम आएगा। तो डेढ़ क्यूब जो है यहाँ पे हमने डाल दी है। तो अब हम इनको चीज़ को भी बहुत अच्छी तरीके से मिला देते हैं, जिससे वो भी बहुत अच्छी तरीके से पनीर और मसालों के साथ में मिल जाए। तो देखिए अभी अब जो हमारा paneer ghotala है, इनका कलर आप देखिए कि कितना ज़्यादा अच्छा आया है, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बना है। तो अब गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और हम इसे सर्व करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे पनीर घोटाले को प्लेट में निकाल दिया है। साथ में इसको धनिया पत्ती और चीज़ क्यूब जो हमने आधा बचाया हुआ था उसके साथ गार्निश कर दिया है। जितना देखने में अच्छा लग रहा है उतना ही ज़्यादा खाने में अच्छा है ये। तो प्लीज़ अगर पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।